आज हम बात करने वाले हैं pm Kisan योजना के बारे में। इस योजना में सत्ताईस फरवरी 2023 को जो pm Kisan योजना का तेरहवां इंस्टॉलमेंट भेज चुका है सरकार की तरफ से, और बहुत ऐसे किसान हैं जिनका pm Kisan योजना का पैसा जो तेरहवां इंस्टॉलमेंट या उससे पहले का भी पैसा उसके अकाउंट में नहीं आया है और उसका बेनिफिशरी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रह गया था और वो प्रॉब्लम सॉल्व करा लिया। कराने के बाद वो जानना चाहता है कि मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है और वो accept हुआ है कि रिजेक्ट हुआ है, वो किस तरह से पता करेंगे, इसके लिए ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है। तो हम आपको दिखाएंगे कि आप कैसे देखेंगे कि आपका प्रॉब्लम क्या है और वो प्रॉब्लम सही हुआ है कि नहीं हुआ है, क्योंकि pm Kisan योजना का चौदहवां इंस्टॉलमेंट जो है जल्द ही आने वाला है। और जिनका pfms reject का प्रॉब्लम आ रहा था या UID never enable for DBT मतलब बैंक रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम सॉल्व करा लिया। और कोई अपना pm Kisan योजना में अपना अकाउंट नंबर चेंज किया है और चेंज करने के बाद और उसके बाद pm Kisan योजना में npci link हुआ है कि नहीं हुआ है और DBT में लिंक हुआ है कि नहीं हुआ है, ये आपको कैसे पता चलेगा, आपको इस वीडियो में हम बताएंगे किस तरह से आप अपना npci check करेंगे, आपका कौन सा बैंक में npci किया हुआ है और उसमें क्या प्रोसेस दिखा रहा है, वो एक्टिव है कि इनएक्टिव है, पूरा प्रक्रिया आपको इस वीडियो में हम दिखाएंगे। और उसके बाद अगर आपका प्रॉब्लम आ रहा है तो उसमें आपको क्या काम करना होगा, इसके बारे में भी इस वीडियो में हम बताएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या काम करना होगा, आपको बेनिफिशरी स्टेटस चेक करना होगा। तो बेनिफिशरी स्टेटस चेक करने के लिए आपको गूगल क्रोम में आना होगा। यहाँ पर आकर pm Kisan आपको यहाँ पर लिख देना होगा। जैसे आप यहाँ पर pm Kisan लिखेंगे, लिखने के बाद उसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर pm Kisan के वेबसाइट को ओपन कर लेना है। जैसे इसको ओपन करेंगे, करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ई के वाई सी जो मैंडेटरी कर दिया गया है कि आपका ई के वाई सी अगर नहीं है pm Kisan योजना में तो आप pm Kisan योजना का पैसा नहीं ले सकते हैं। और ई के वाई सी भी आप pm Kisan के पोर्टल के माध्यम से भी ई के वाई सी कर सकते हैं। अगर आप pm Kisan योजना के माध्यम से ई के वाई सी नहीं कर पाते हैं तो सी एस सी सेंटर के माध्यम से भी ई के वाई सी कर सकते हैं, वो भी बायोमेट्रिक द्वारा आप फिंगर दे के कर सकते हैं। तो हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर अपना pm Kisan beneficiary status को चेक करेंगे। चेक करने के लिए आपको बेनिफिशरी स्टेटस पर आपको क्लिक कर देना है, जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ अगला इंटरफेस खुल के आ जाता है। अगर आप मोबाइल नंबर से चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर मोबाइल नंबर पर टिक कर देंगे। अगर आप रजिस्ट्रेशन नंबर से चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर टिक कर देंगे। तो हम रजिस्ट्रेशन नंबर से चेक करने वाले हैं तो यहाँ पर हम टिक कर देते हैं और करने के बाद इस जगह पर रजिस्ट्रेशन नंबर हम डाल देते हैं और, और ये जो कैप्चा देख पा रहे हैं इस कैप्चा को इस बॉक्स में हम फिलअप कर देते हैं। करने के बाद गेट डाटा पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम क्लिक किए, क्लिक करने के बाद बेनिफिशियरी स्टेटस कुछ इस प्रकार का खुल के आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे देखना होगा कि आपका प्रॉब्लम क्या आया हुआ है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं बैंक रिलेटेड यहाँ प्रॉब्लम है, pfms bank rejection reason यहाँ पर दिखा रहा है और यहाँ पर former record has been rejected problem यहाँ पर शो कर रहा है। तो इसको चेक करने के लिए आपको क्या काम करना होगा, आपको pfms current status check करना होगा। करंट स्टेटस चेक करने के लिए आपको यूट्यूब चैनल पर जाना होगा। जैसे आप यूट्यूब चैनल पर आएंगे, आने के बाद यहाँ पर dg_samir लिख देना है। लिखने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस खुल के आ जाएगा और आने के बाद यहाँ पर अबाउट सेक्शन जो देख पा रहे हैं इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं pm Kisan pfms bank link, इस पर आपको क्लिक करना होगा।
क्योंकि आपको यहीं पर पता चलेगा pm Kisan योजना में आपका जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम जो सॉल्व किए हैं वो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ, ये करंट स्टेटस आपको बताता है। इस पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर गूगल ब्राउजर को ओपन कर लेते हैं। जैसे हम यहाँ पर ओपन करते हैं, करने के बाद यहाँ पर एक ब्लैंक स्टेटस खुल के आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पर आपको टिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पर टिक करेंगे, टिक करने के बाद यहाँ पर एडिट करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं पेंसिल का आइकन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद और यहाँ पर देख पा आर जे और डबल स्टार, इसको यहाँ से हटा देना है। हटाने के बाद यहाँ पर अपना pm Kisan beneficiary में जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा उस रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ पर फिलअप कर देना होगा। करने के बाद सर्च पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे हम क्लिक किए, क्लिक करने के बाद यहाँ पर बेनिफिशियरी स्टेटस खुल के आ गया और यहाँ पर देख पा रहे हैं record ready to send to P F M S date. तो यहाँ पर पच्चीस तीन दो हज़ार तेईस लिखा हुआ और यहाँ पर अभी पी एफ एम एस रिस्पॉन्स में देख पा रहे हैं पेंडिंग यहाँ पर शो कर रहा है और यहाँ पर P F M S response date अभी तक यहाँ पर दिया नहीं गया है। और इनका वहाँ पर देख पा रहे थे कि उनका रिजेक्ट वहाँ पर शो कर रहा है, लेकिन यहाँ पर P F M S pending show कर रहा है क्योंकि ये अपडेट करा लिया है और इनका अभी तक जो है सॉल्व नहीं हुआ है, क्योंकि यहाँ पर अंडर प्रोसेस में है। इनका जब एक्सेप्ट या रिजेक्ट हो जाएगा तो आपको यहाँ पर पूरा पता चल जाएगा और यहाँ पर लिख के आ जाएगा कि यहाँ पर रिजेक्ट या एक्सेप्ट, और यहाँ पर रिस्पॉन्स डेट भी आपको शो कर जाएगा। तो इसी तरह आप pm Kisan का जो करंट स्टेटस है आप देख सकते हैं। और आपको हम बताते हैं कि pm Kisan योजना में आपका जो भी बैंक आप लिंक किए हैं वो कौन सा बैंक लिंक किया हुआ है और वो एक्टिव है कि इनएक्टिव है वो आपको हम बताएंगे। तो इसके लिए आपको गूगल क्रोम में जाना होगा। जाने के बाद यहाँ पर सर्च करेंगे Aadhaar N P C I check status, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे, उसके बाद ये ऑप्शन यहाँ पर खुल के आ जाएगा और आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर देख पाएंगे कि यहाँ पर क्या बताया जा रहा है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है आधार नंबर से चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है। अगर आप वर्चुअल आईडी से चेक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर टिक करना होगा। तो हम आधार नंबर पर रहने देते हैं और यहाँ पर जो है आधार नंबर हम फिलअप कर देते हैं। करने के बाद यहाँ पर जो कैप्चा देख पा रहे हैं इस कैप्चा को इस बॉक्स में फिलअप कर देंगे। करने के बाद सेंड ओटीपी पर हम क्लिक कर देते हैं। तो आधार नंबर और कैप्चा को हम यहाँ पर फिलअप कर दिया। करने के बाद हम सेंड ओटीपी पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ अगला इंटरफेस खुल के आ जाएगा और यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है O T P send to your registered mobile number. जो आपका आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक किया हुआ है उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा गया है। उस ओटीपी को इस बॉक्स में आपको फिलअप करना होगा। आपको दिखा देते हैं कहाँ पर आपको फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर जो देख पा रहे हैं इंटर ओटीपी, तो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना। जैसे यहाँ पर आप फिलअप करेंगे, करने के बाद सबमिट पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस खुल के आ जाएगा और यहाँ पर देख पा रहे हैं congratulation your Aadhaar mapping has been done. तो इसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर लिखा हुआ है, देख पा रहे हैं यहाँ पर जो मेरा आधार नंबर है यहाँ पर शो कर रहा है कि मेरा आधार नंबर का लास्ट जो फोर डिजिट है यहाँ पर शो कर गया। और यहाँ पर जो लिखा हुआ है बैंक सीडिंग स्टेटस एक्टिव, यहाँ पर मेरा एक्टिव बता रहा। तो आप इसी तरह चेक कर सकते हैं कि आप pm Kisan योजना में कौन सा बैंक उसमें लिंक किए है और आपका pm Kisan योजना का पैसा नहीं आने के कारण जो आप pm Kisan योजना में आप बैंक अकाउंट में आधार एनपीसीआई किए हैं, आपका आधार एनपीसीआई करने के बाद वो एक्टिव हुआ है कि नहीं हुआ, इसी तरह आप चेक कर सकते हैं। जैसे ही आपका pm Kisan pfms current status आपका अपडेट हो जाएगा और यहाँ पर एक्सेप्ट लिख के आ जाएगा। तो आपका pm Kisan योजना का पैसा आने का जो प्रोसेस वो चालू हो जाएगा और आपका जब भी pm Kisan योजना का पैसा भेजा जाएगा, अभी तो तेरहवां इंस्टॉलमेंट का समय खत्म हो चुका है, जिनका पीएफएमएस पहले accept किया हुआ होगा उन्हीं को पैसा मिलेगा अभी तेरहवां इंस्टॉलमेंट का, और जिनका अभी फिलहाल में अपडेट हुआ है उनका चौदहवां इंस्टॉलमेंट जो आने वाला है उसी के साथ उनको पैसा मिलने वाला है। अगर आपका U I D never enable for DBT का प्रॉब्लम आ रहा है या आपका account details is under rehabilitation का प्रोसेस आ रहा है तो आपको इंतजार करना होगा। अगर आप आधार एन पी सी आई कर लिए हैं या आप अकाउंट नंबर चेंज कर लिए हैं तो आपको इंतजार करना होगा। अगर आपका बेनिफिशरी में काफ़ी दिनों से इस तरह का प्रॉब्लम शो कर रहा है और आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पा रहा तो आप अकाउंट नंबर चेंज कर लीजिए और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और आपका pm Kisan योजना का पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपका बेनिफिशरी स्टेटस में आपका किसी भी प्रकार का समस्या है और उसको सुधार कर लिए हैं, इसी तरह चेक कर सकते हैं P F M S current status में कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ होगा तो, तो कमेंट बॉक्स पर आप हमको लिखें और उसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व किया जाएगा आपको सॉल्व बताने का हम कोशिश जरूर करेंगे। तो वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।